हेलो बच्चों, मैं शिक्षा साम्राज्य SuccessCDs Education से कक्षा 10वीं बोर्ड परीक्षा 2018 के प्रश्न पत्र हल करने की श्रृंखला में एक नया प्रश्न लेकर आई हूँ। हम बात कर रहे हैं खंड ग की। खंड ग में आपसे साहित्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और साहित्य से संबंधित प्रश्नों से हमारा अभिप्राय है जो Gadya Khand होता है, आपका कहानी वाला भाग होता है, उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। और हम आज जिस प्रश्न की बात कर रहे हैं वो है प्रश्न 9। प्रश्न नंबर 9 में जो आपसे पूछा जाता है वो पूछा जाता है Nibandhatmak Prashn, और इसमें आपको ऑप्शन दिया जाता है कि आपको दो प्रश्नों में से एक प्रश्न हल करना है। तो अब हम बात करेंगे कि प्रश्न 9 में आपसे कौन सा प्रश्न पूछा गया था। प्रश्न नंबर 9 में आपसे पूछा गया था, बड़े भाई साहब कहानी के आधार पर लगभग 100 शब्दों में लिखिए कि लेखक ने समूची शिक्षा प्रणाली के किन पहलुओं पर व्यंग्य किया है। आपके विचारों से इसका क्या समाधान हो सकता है, तर्कपूर्ण उत्तर दीजिए। अब यहाँ पर आपको देखिए बताया गया है आपको 100 शब्दों में उत्तर देना है, मतलब जो Nibandhatmak Prashn है उसका उत्तर 100 शब्दों में देना है, एक पहरा टाइप लिख कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपने क्या बताना है, यहाँ पर आपने बताना है कि जो बड़े भाई साहब कहानी आपने पढ़ी है उसके आधार पर आपने ये बताना है कि जो बड़े भाई साहब थे उन्होंने जो शिक्षा प्रणाली है उसके कौन-कौन से ऐसे पहलू थे, कौन-कौन सी ऐसी चीजें थी जिन पर व्यंग्य किया था या जिन पर टोंट कसी थी या बोल सकते हैं जिनका मजाक उड़ाया था। जो आपके विचारों से उसका क्या समाधान हो सकता है, जो उन्होंने व्यंग्य किया था शिक्षा प्रणाली पर, उसका आपने तर्कपूर्ण उत्तर देना है और ध्यान रखना है 100 शब्दों में देना है, ठीक है। ये प्रश्न आपसे 5 अंक के लिए पूछा जाता है, इसलिए आपने ध्यान रखना है कि आप ज्यादा से ज्यादा इसको अच्छे से लिख सको ताकि जो आपके 5 नंबर है उसमें कोई कटौती ना हो या फिर वो पूरे के पूरे आए। तो आपने किस तरह से लिखना है, आप सबसे पहले इस तरह से कुछ पॉइंट्स देंगे। जैसे बड़े भाई साहब पाठ में जो लेखक है उन्होंने जो समूची शिक्षा प्रणाली, जो पूरी शिक्षा प्रणाली है उस समय की, उसके निम्नलिखित पहलुओं पर व्यंग्य किया है। कौन कौन से पहलुओं पर आपने वो गिनाने हैं। जैसे पहला जो उन्होंने व्यंग्य किया था वो किया था अंग्रेजी शिक्षा पर, कि जो शिक्षा प्रणाली है उसमें अंग्रेजी शिक्षा को बहुत अधिक बल दिया जाता है और ऐसा माना जाता है कि जिसको अंग्रेजी नहीं आती है उसको कुछ नहीं आता है, मतलब अंग्रेजी शिक्षा जो है वो अनिवार्य की गई है उस समय की शिक्षा प्रणाली में। और जो दूसरा जो पहलू उन्होंने बताया है वो बताया है कि जो शिक्षा प्रणाली है वो रटत विद्या प्रणाली है। रटत विद्या कैसी है, मतलब जो बच्चे हैं वो रट कर याद करते हैं अपने प्रश्नों को, उनको समझते नहीं है, उन्हें समझ नहीं आता कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, किस पंक्ति का अर्थ क्या है, वो सिर्फ रटते हैं और परीक्षा में जो है उसी तरह से लिख लेते हैं। इससे क्या होता है, जो विद्यार्थी होते हैं उनका मानसिक विकास रुक जाता है, उनका मानसिक विकास अच्छे से नहीं होता है। अब तीसरा जो उन्होंने पहलू बताया है वो बताया है गणित विषय को। जो गणित विषय है उसको समझना बहुत ज्यादा मुश्किल है, मतलब जैसे आप लोहे के चने चबा रहे हो उतना मुश्किल है, क्योंकि उसमें जो ज्योमेट्री जैसा विषय है उसको एक भी अक्षर आगे पीछे हो जाए तो पूरे के पूरे अंक क्या है आपको जीरो मिलते हैं। उसके बाद उन्होंने बताया है कि आपको इंग्लैंड का इतिहास भी पढ़ना जरूरी है। अब इंग्लैंड का इतिहास क्यों पढ़ना है, उसका तो कोई लाभ है नहीं, वहां उनके बादशाहों के नाम याद रखने हैं, तो उनके जो नाम है वो याद रखने बहुत मुश्किल होते हैं और इनका कोई फायदा भी नहीं होता है, उनका कोई लाभ भी नहीं होता है। और जो पांचवी उन्होंने बात बताई है वो बताई है कि जो ये शिक्षा प्रणाली है उसमें बेसिर पैर अर्थात बिना मतलब की पढ़ाई पढ़ाई जाती है, मतलब कोई काम ना हो। जैसे यहीं पर बताया गया है जो गणित की ज्योमेट्री है वो टेंथ तक ही काम आती है, उसके बाद उसका कोई काम नहीं है। अब जो इंग्लैंड का इतिहास है हमें उसे क्यों याद करना है, वो हमारा तो इतिहास नहीं है, ठीक है। तो इस तरह की जो बिना मतलब की पढ़ाई है वो हमें पढ़ाई जाती है। और उसके बाद क्या है, जो छोटे-छोटे विषय होते हैं, जैसे आपको याद होगा इस पाठ में जो है एक इन्होंने उदाहरण दिया था बड़े भाई साहब ने समय की पाबंदी, कि समय की पाबंदी पर जो एक निबंध लिखना था वो भी लिखना था संक्षिप्त रूप में, और कहा गया था कि तीन चार पेजों में लिखना है। अब तीन चार पेजों में छोटा लिखना है, अगर लंबा लिखना होता तो पता नहीं कितना लिखने को कहते हैं ना। तो यहाँ पर क्या है, छोटे छोटे विषयों पर जो है लंबे लंबे निबंध लिखने पड़ते हैं, जो समय की बर्बादी भी है और बेमतलब का है। तो ये सारी चीजें जो है लेखक ने बताई है, इन पर जो व्यंग्य कसा है। तो हमारे विचारों से क्या है, हम लेखक के विचारों से सहमत है, क्योंकि ये सब जो है सही है, जो लेखक कह रहा है वो सब सही है। और क्योंकि इस शिक्षा प्रणाली में क्या है, विद्यार्थियों का सर्वांगीण विकास नहीं होता है, ना मानसिक विकास होता है, और इतने सारी चीजें पढ़ने को है कि वे ना खेल सकते हैं और उनका शारीरिक विकास भी रुक जाता है। तो ये क्या है, हर चीज में बाधा है, हर चीज में रुकावट है। और इसलिए क्या है, इस शिक्षा प्रणाली में हम चाहते हैं कि उन्हीं विषयों को रखना चाहिए जो जीवन के लिए महत्व हो, जिनका लाभ हो, और जो रटत प्रणाली है इसको बंद कर देना चाहिए। बच्चों को अर्थ समझकर जो है विषयों को चुनना चाहिए और अर्थ समझकर जो है वाक्यों को याद करना चाहिए। इस तरह की जो कोई प्रणाली है वो रखनी चाहिए। तो इस तरह से हम अपने प्रश्न को पूरा करेंगे। इसमें हमने ये भी बता दिया कि जो लेखक है उन्होंने किस किस पर व्यंग्य किया था, और हम जो हैं लेखक के विचार से सहमत भी हैं, और हमें क्या क्या करना है कि इस शिक्षा प्रणाली को किस तरह से बदलना चाहिए, कि इसमें क्या क्या रखना चाहिए और जो ये फालतू की चीजें हैं इनको हटा देना चाहिए। आपसे जो अथवा में दूसरा प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था, अब कहाँ दूसरों के दुख से दुखी होने वाले। ये जो है पाठ का नाम है, आपको याद होगा कि इस पाठ के आधार पर हमने स्पष्ट करना है कि जो बढ़ती हुई आबादी है उनका पशु पक्षियों और मनुष्य के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, इसका समाधान क्या हो सकता है, और इसका उत्तर भी हमने सौ शब्दों में देना है, ठीक है। और ये भी आपसे पांच अंक के लिए पूछा गया था। आपने या तो इससे पहले वाला प्रश्न जो बड़े भाई साहब से रिलेटेड पूछा गया था वो करना था, या ये वाला प्रश्न करना था। तो यदि आप इस प्रश्न को चुनते हैं तो आप इसको किस तरह से करेंगे।
इसमें सबसे पहले आप बताएंगे कि बढ़ती हुई आबादी का क्या प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है, कैसे मतलब बढ़ती हुई आबादी पर्यावरण को दूषित कर रही है। जो बढ़ती हुई आबादी है उसका पर्यावरण पर बहुत दुष्प्रभाव पड़ रहा है। इस बढ़ती हुई आबादी के कारण क्या है, प्रकृति का जो संतुलन है वो गड़बड़ा गया है और जो आबादी है वो क्या कर रही है, समुद्र को पीछे धकेल रही है। मतलब इसका क्या हुआ कि जो पानी है वो कम होता जा रहा है और जो आबादी है वो क्या कर रही है, पेड़ों को काट रही है, ठीक है, और क्या कर रही है, प्रदूषण फैलाना शुरू कर रही है, जिससे क्या हो रहा है, जो पशु पक्षी हैं वो बस्तियों को छोड़कर कहीं भाग गए हैं और क्या हो गया, जो वातावरण है वो बहुत ज्यादा गर्म हो गया है। इस प्रकार क्या है, इतनी सारी चीजें हो गई है जिस कारण जो है बढ़ती हुई आबादी क्या है, पर्यावरण को प्रदूषित कर रही है। कौन कौन सी चीजें हुई है, जैसे समुद्र को पीछे धकेलना हो गया, पेड़ों को काटना हो गया, प्रदूषण फैलाना हो गया। इन सारी चीजों से क्या हुआ, पशु पक्षी भाग गए और क्या हो गया, वातावरण गर्म हो गया है। ईश्वर ने जो है धरती के साथ साथ अनगिनत ऐसी वस्तुएं बनाई है जो मनुष्य के हित में है, मनुष्य के लिए लाभकारी है। धरती तो बनाई है ईश्वर ने, उसके साथ साथ बहुत सारी ऐसी चीजें बनाई है जो इंसान के लिए अच्छी है। लेकिन क्या है, इंसान अपने आप को ज्यादा बुद्धिमान मानता है, उसके कारण उसने क्या है, नई नई जो चीजें हैं वो खोजना शुरू कर दी है, नई नए आविष्कार करने शुरू कर दिया और उसके लालच में क्या कर दिया है, मनुष्य ने प्रकृति को बहुत अधिक नुकसान पहुंचा दिया है। उस पर जो है प्रकृति पर जो है उसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ा है। पशु पक्षियों ने बस्तियों से भागना शुरू कर दिया है, बहुत ज्यादा गर्मी पड़नी शुरू हो गई है, भूकंप, बाढ़, तूफान, ऐसी जो प्राकृतिक आपदाएं हैं, प्राकृतिक जो मुसीबतें हैं वो आनी शुरू हो गई है और रोज जो है नए नए जो रोग हैं वो पनपने लग गए हैं। यहाँ तक हो गई सारी की सारी वो चीजें जो बढ़ती हुई आबादी के कारण दुष्परिणाम हो रहे हैं, जो प्रकृति में छेड़छाड़ हो रही है वो। लेकिन हमने ये भी बताना है कि इसको रोकने के लिए क्या क्या किया जा सकता है। तो इन सारी समस्याओं का समाधान क्या है, सबसे पहली बात है आबादी पर रोक, आबादी पर रोक लगानी चाहिए। और दूसरी बात है प्रदूषण को नियंत्रित करना चाहिए। और तीसरी बात है प्रकृति से छेड़छाड़ बंद करके जो है अधिक से अधिक वृक्षारोपण किया जाना चाहिए, क्योंकि क्या है, जो वृक्ष है वही एक ऐसी चीज है जो बहुत सारी चीजों का समाधान कर सकता है। कैसे, गर्मी से भी छुटकारा दिला सकते हैं, जो आबादी बढ़ गई है उसके कारण जो कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा हो रही है, ऑक्सीजन कम हो रही है, उसका निवारण भी जो है वृक्ष कर सकते हैं, पेड़ कर सकते हैं। और भी बहुत सारी चीजें हैं जो वृक्ष पूरा कर सकते हैं। तो क्या है, हमने ज्यादा से ज्यादा वृक्षारोपण करना है, ठीक है। तो इस भाग में हमने प्रश्न नौ के बारे में जाना कि प्रश्न नंबर नौ में आपसे Nibandhatmak प्रश्न पूछा जाता है और Nibandhatmak प्रश्न क्या है, सौ शब्दों में पूछा जाता है। आपने किस तरह से करना है, सबसे मेन बात यही है कि आपको सारे जो आपकी कहानियां हैं, सारे जो आपके पाठ हैं, उनका सार एक बार जरूर पढ़ के जाना है परीक्षा में, क्योंकि ऐसा नहीं है कि जो परीक्षक है वो केवल आपको वही प्रश्न देगा जो आपके पाठ्य पुस्तक में है, वो उसमें हेरफेर करके भी थोड़ा बहुत आगे पीछे करके आपके प्रश्न को बदल सकता है। लेकिन अगर आपने सार पढ़ा है तो आप कोई भी प्रश्न आ जाए, पाठ से रिलेटेड कुछ भी पूछा जाए, तो आप आराम से उस पर Nibandhatmak प्रश्न भी लिख सकते हैं। धन्यवाद।